दोस्तों हमारी दुन्या रहस्यों से भरी पड़ी है यहां आए दिन कुछ अजिब गरिब घटना देखने को और सुनने को मिलती है लेकिन आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चीजे दिखाने वाला हूँ जिसे आपने पहले कभी नहीं देखा होगा यह वीडियो दिमाग खिला कर रख देगी तो बने रही है इस वीडियो के अंत्य तक लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे समुद्र की गहराई में कई राज चुपे हुए है जिसे हर कोई जानना चाहता है आज विज्ञाने भले ही कितने भी तरह की क्यों न कर ली हो लेकिन कई राज ऐसे है जिसे विज्ञान ने आज तक नहीं सुझा पाया ऐसे ही एक अंसुलजी और रहसे में जगा है जो पानी आपस में नहीं मिलता दोनों महासागर का पानी अलग अलग दिखाई देता है जिससे आप इस पश्ट रूप से इस वीडियो में देख सकते हैं दूसरे नमर पर है फ्लाइंग फिस दूस्तों अभी तक आपने मचलियों को सरी पानी में तैरते हुए देखा होगा ल इसरी वीडियो बेहदी चोकाने वाली है क्या आपने कच्वे की खाल में एक साब को घुसे हुए देखा है नहीं ना तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं इस वीडियो में एक साब कच्वे की खाल में घुस गया है तो ये कैसे हुआ चलिए इस वीडियो में जानते हैं दरसल जब भी साब कच्वे का सिकार करने के लिए उसके सर को काटता है तो कच्वे भी चलाकी से अपने सर को खोल में गुसा लेता है और जैसे ही साब कच्वे की खोल में अपना सर गुसाता है उसी समय कच्वा उसके सर को काट लेता है जिसके बस साब को खूद अपनी जान बचा कर वहाँ से भागनी पड़ती है दूस्तो मेरे खेया से ऐसी वीडियो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी चौते नमर पर है हनी इन स्पेस स्पेस में ग्रैविटी नहीं होती ये हम सभी जानते हैं जिसके करण हर चीज वहाँ हवे में उड़ते रहती है यहाँ तक्की आगर आप पानी के बोटल को भी खोलेंगे तो वो नीचे नहीं गिरेगा बल्कि उसकी बुंदे हावे में ही उड़ती रहेगी स्पेस में जाने वाले सियंटिس्ट पानी पीने के लिए एक पाइप कर इस्तिमाल करते हैं ऐसे ही स्पेस में जाने वाले एक सैंटिश ने इंटरनेट पर एक ऐसी वीडियो रिलिस की जिसे देखकर सब हैरान रहे गए सैंटिश ने जब हरी कर ढखतन खोला तो वो नीचे नहीं गिरा बलकि एक रेबन जैसा बन रहा था जिसे आप इस वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इस दुन्या में एक ऐसा भी गाउं है जहां एक भी सड़के नहीं है आपको एस सुनकर यकिन नहीं हो रहा होगा लेकिन यही सच है ये विलेज निदर लैंड में है जहां एक भी सड़क नहीं है ये गाउं चारों तरफ से नद्यों से गिरे हुई है लोग आने जाने के लिए नाव यानी बोट कर इस्तेमाल करते हैं ये गाउं अपनी खुबसूरती और सांत वातावरेंट के चलते दुनिया भर में मसुहूर है दुस्तों आप भारत के कौन से सहर या कौन से गाउं में रहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताएं ताकि मुझे भी पता चले कि हमारे सब्सक्राइबर कहां कहां से जुड़े हुए हैं दुस्तों वैसे तो समानने तोर पर लोगों के 32 दाथ ही होते हैं लेकिन इस वीडियो में आपको एक ऐसे बच्चे से मिलवाने वाला हूँ जिसके 32 नहीं बलकि 300 दाथ है दर असल ये बच्चे एक बिमारी से ग्रसित है जिसके चलते दाथों ने उसके मुझे अपना घर बना लिया इस बच्चे के माबाप के पास इतने पैसे नहीं थे कि उसका इलाज करवा सके इसलिए ये बिमारी बढ़ती चली गई और उसके मुझे 32 के जगा 300 दाथ हो गए हाली में इस बच्चे के मुझे को ओप्रेसन करके 50 दाथ निकाले गए है जऱ सोचिए कि इस बच्चे को कितनी तकली सहनी पढ़ती होगी दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही आपको इन में से कौन से वीडियो सबसे अजीव लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप इस वीडियो का दूसरा पाट चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पाट टू जरूर लिखें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद